नमस्कार। डिजिटल अरेस्ट, ये शब्द सुनकर आप सोच रहे होंगे कि पुलिस अरेस्ट सुना है, हाउस अरेस्ट भी सुना है। ये दोनों कार्रवाई कोर्ट या पुलिस के जरिए की जाती है, लेकिन ये डिजिटल अरेस्ट ना तो पुलिस करती है ना ही कोर्ट। तो आप सोच रहे होंगे कि ये क्या बला है। आपके पास अगर स्मार्टफोन, लैपटॉप, कंप्यूटर, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट है तो साइबर वर्ल्ड में क्रिमिनल आपको डिजिटल अरेस्ट कर सकते हैं, जिनके जाल में फंसकर आप अपना सब कुछ लुटा सकते हैं। तो हो जाइए सावधान, वरना साइबर लुटेरे आपको कर देंगे कंगाल। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि डिजिटल अरेस्ट होता क्या है। ऐसे मामलों में साइबर ठग पहले कॉल और फिर वीडियो कॉल करके अपने शिकार को झांसे में लेते हैं। पहले वो अपने टारगेट को कॉल करते हैं और फिर वो एक ऐसा जाल बुनते हैं जिसमें फंसकर कोई भी इंसान अपनी सारी ज़िंदगी भर की कमाई पल भर में साइबर लुटेरों के हवाले कर देते हैं। ये ठग अपने शिकार को किसी क्राइम में फंसाने या उनके खिलाफ शिकायत, सबूत या जांच होने की बात कहकर डराते हैं। इसके बाद वे उन्हें कुछ खास ऐप के जरिए वीडियो कॉल करते हैं। इस दौरान सामने स्क्रीन पर दिखाई देने वाला शख्स की वर्दी और हाव भाव ऐसे होते हैं कि पीड़ित सच में उसे किसी जांच एजेंसी का बड़ा अफसर समझ लेता है और अपनी सारी जानकारी शेयर कर लेता है।
एक रिकॉर्डेड मैसेज आया कि आपका फ़ोन ब्लॉक कर दिया जाएगा। मैंने पूरा समझ में समझ में नहीं आया, तो मैंने सोचा it is a very important thing, phone बंद होने से तो मुश्किल हो जाएगा। तो मैंने कॉल बैक किया, तो उन्होंने बोला कि मैडम आपकी इस नंबर से, आपका नाम से एक और नंबर रजिस्टर किया हुआ है मुंबई में, उस सिम कार्ड इस पर्टिकुलर दुकान से लिया गया है, पूरा एड्रेस मुझे बताया और आ, उसमें twenty around abusive languages and porno photographs भेजा गया है। So there are twenty complaints came to Bombay Thane, so आपको दो घंटे के अंदर बॉम्बे थाने में रिपोर्ट करना है। तो मैंने बोला मैं तो दिल्ली में रहती हूँ, बॉम्बे थाने में कैसे पहुँच सकती हूँ? हम वीडियो कॉल पे हैं, हम पुलिस सीबीआई डिपार्टमेंट से हैं, आपको घर में और कोई दूसरा बंदा तो नहीं है, कोई तो नहीं है? मैंने बोला नहीं मैं अकेला हूँ। तो बोला हाँ, और कोई नहीं होना चाहिए घर में कोई। तो मैंने बोला मेरा मेड है, आप देखिए मेड आसपास नहीं होना चाहिए, आप अंदर वाला कमरे में जाइए। I went to the inside room. तो उन्होंने बोला हाँ आप यहाँ पे रहिए और आपको हम आप जो बताएंगे ऐसा आप करते जाइएगा।
ऐसे एक मामला हाईटेक सिटी नोएडा में सामने आया है, जहां साइबर ठगों ने इंडियन आर्मी के रिटायर्ड मेजर जनरल को अपना शिकार बनाया।
साइबर ठग ने खुद को नारकोटिक्स डिपार्टमेंट का अधिकारी बताकर retired major general N K Dhir को पाँच दिनों तक डिजिटल अरेस्ट करके रखा। इसके बाद उनसे दो करोड़ रुपए की ठगी कर ली। साइबर ठगों ने आर्मी ऑफिसर को कहा कि उनके पास उनके नाम से मुंबई से ताइवान एक पार्सल बुक हुआ है, उसकी जानकारी है। मुंबई कस्टम डिपार्टमेंट ने जब इस बॉक्स को खोला तो उसमें पाँच पासपोर्ट, पाँच बैंक के क्रेडिट कार्ड, कपड़े, 200 ग्राम एमडीएमए ड्रग्स और एक लैपटॉप है जो इलीगल है। ठगों ने पीड़ित पर मानसिक दबाव बनाने के लिए मुंबई क्राइम ब्रांच के पुलिस अफसर से बात करवाई। उसने अपना फर्जी आईडी कार्ड और फोटो व्हाट्सएप पर भेजा। इतना ही नहीं, ठगों ने सीबीआई का एक फर्जी लेटर वो भी भेज दिया। उसमें साफ-साफ लिखा था कि उन्हें जेल जाने से बचना है तो किसी के साथ कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करनी है। गिरफ्तारी के डर से पीड़ित ने अपने जीवन भर की पूंजी ठगों के अलग-अलग अकाउंट्स में ट्रांसफ़र कर दी। पीड़ित को जब इस ठगी का एहसास हुआ तो उन्होंने मामले की शिकायत साइबर क्राइम थाने की पुलिस को की। पुलिस अब उन अकाउंट्स की जानकारी जुटाने में लगी हुई है जिनमें ठगी की रकम ट्रांसफ़र हुई थी।
Retired major general mister N K Dhir के द्वारा साइबर थाना नोएडा में एक मुकदमा पंजीकृत कराया गया, जिसमें उन्होंने बताया एक व्हाट्सएप कॉल उन्हें आई। कॉलर ने अपने आप को डीएचएल कुरियर कंपनी मुंबई का एक पदाधिकारी बताया। एक आ, किसी व्यक्ति से इन्हें स्काइप कॉल स्काइप कॉल के द्वारा जोड़ा, जिन्होंने इन्हें पार्सल भेजने का भय दिखाकर लगभग दो करोड़ करोड़ रुपए ठग लिए गए। मुकदमा पंजीकृत होने के उपरांत साइबर टीम के द्वारा कुछ संदिग्ध अकाउंट नंबर पाए गए हैं, जिसके संबंध में कार्रवाई की जा रही है। निकट भविष्य में इस अभियोग का खुलासा होगा और गिरफ्तारी और और रिकवरी सुनिश्चित की जाएगी।
आप सोच रहे होंगे कि ये तो बुजुर्ग हैं इसलिए झांसे में आ गए। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि बैंक मैनेजर तक इनका शिकार हो चुके हैं। नोएडा में रहने वाले जयराज शर्मा प्राइवेट बैंक में मैनेजर हैं। जालसाजों ने इन्हें भी मनी लॉन्ड्रिंग केस में फंसाने का डर दिखाकर सात दिनों तक डिजिटल अरेस्ट रखा। इस दौरान ठगों ने सुप्रीम कोर्ट का एक ऐसा रियल सेटअप बनाया कि मैनेजर साहब भी गच्चा खा गए और डर के मारे बावन लाख रुपए की जमा पूंजी गंवा बैठे।
तो साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन में एक मुकदमा पंजीकृत किया गया है, जिसमें वादी जयराम शर्मा, जो कि सेक्टर 20 नोएडा के निवासी हैं, उनके द्वारा बताया गया कि उन्हें एक ट्राई के द्वारा कॉल आता है, जिसमें उन्हें बताया गया कि उनके दो नंबर को दो घंटे के अंदर बंद कर दिया जाएगा जाएगा। यदि वह सेवाओं को जारी रखना चाहते हैं तो एक नंबर दबाएँ। एक नंबर दबाते के साथ उन्हें मुंबई क्राइम ब्रांच के साथ कनेक्ट किया गया, जहाँ से उन्हें बताया गया कि उनके बैंक अकाउंट्स जेट एयरवेज के मनी लॉन्ड्रिंग केस से संबंधित अकाउंट्स में है और उनके अकाउंट से सात करोड़ रुपए का गबन किया गया है, जिससे वह डर गए। उन्हें आगे स्काइप कॉल पर डिजिटल अरेस्ट करते हुए यह कहा गया कि वह अपने सभी मोबाइल, अपने सभी स्क्रीन्स को उनके साथ, फ्रॉडस्टर्स के साथ कनेक्ट रखें तथा यह जानकारी किसी के साथ भी शेयर ना करें।
ऐसा ही एक और मामला जयपुर का है, जहाँ महेश नगर इलाके में रहने वाली एक महिला बैंक मैनेजर साइबर ठगों की शिकार हो गई। यहाँ भी लुटेरों ने धमकी देकर डिजिटल अरेस्ट करके 17 लाख रुपए की ठगी कर ली। कहते हैं डर के आगे जीत है, लेकिन वक्त पड़ने पर हम अक्सर इस कहावत पर अमल करना भूल जाते हैं। अगर सही समय पर अमल करें तो कम से कम ठगी के शिकार तो नहीं होंगे, खासकर डिजिटल अरेस्ट से ठगी के। पिछले दिनों डिजिटल अरेस्ट के कई मामलों ने ये साबित कर दिया कि भले ही आप हाई प्रोफाइल, पढ़े लिखे, जागरूक हों, फिर भी ये जालसाज इतने शातिर हैं कि आपको फंसा लेते हैं। आजकल ऐसी वारदातों की संख्या लगातार बढ़ रही है, क्योंकि इसमें ना तो क्रिमिनल आपके पास होता है और ना ही आप उसे आसानी से पकड़ सकते हैं। कई बार साइबर क्राइम सेल के एक्सपर्ट भी ऐसे मुजरिमों को पकड़ने में कामयाब नहीं हो पाते हैं। इसलिए हम सबको साइबर ठगी में अलर्ट रहने की खास ज़रूरत है, क्योंकि साइबर वर्ल्ड का नया खौफ है डिजिटल अरेस्ट।